UFT न्यूज़ 24 से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
नमस्कार, UFT न्यूज़ 24 में आपका स्वागत है। रुक करते हैं खास खबर की ओर। रिटायर्ड दरोगा के मकान से मिली संदिग्ध परिस्थितियों में लाश।
बाराबंकी में उस समय अफरा तफरी का माहौल हो गया जब एक संदिग्ध व्यक्ति की लाश संदिग्ध परिस्थितियों में रिटायर्ड दरोगा के खाली पड़े मकान में मिली, जिसके बाद ग्रामीणों ने इसकी सूचना लोनी कटरा के थाने में दी। सूचना पर पहुंची लोनी कटरा थाना पुलिस ने शव को अपने कब्जे में लेते हुए पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। पुलिस आगे की छानबीन में जुट गई है। प्राप्त जानकारी के अनुसार ये पूरी घटना लोनी कटरा थाना क्षेत्र के बेडौरा गांव की बताई जा रही है। वहीं लोनी कटरा थाना अध्यक्ष Nityanand ने बताया कि एक संदिग्ध व्यक्ति की लाश रिटायर्ड दरोगा कन्हैया लाल के खाली पड़े मकान से मिली, जिसकी शिनाख्त के लिए सोशल मीडिया व अन्य माध्यमों को प्रयोग में लाया जा रहा है तथा अपराधियों तक पहुंचने के लिए सर्विलांस व पुलिस टीमों के माध्यम से जांच पड़ताल कराई जा रही है। आपको बता दें कि लाश को बदमाशों के द्वारा बुरी तरह से वार करके क्षत विक्षत कर दिया गया। अनुमान लगाया जाता है कि युवक को पहले बेरहमी से पीटा गया, जिसके बाद पहचान छिपाने के लिए उसको ईंटों से सिर व चेहरे पर वार किया गया था। लोनी कटरा क्षेत्र के बेडौरा गांव में इस घटना से सनसनी फैल गई। वहीं ग्रामीण पूरे तरीके से सहमे हुए हैं तो और ग्रामीण तरह-तरह के सवालों में उलझे हुए हैं। आपको बता दें कि इस घटना से रिटायर्ड दरोगा कन्हैया लाल की भी मुश्किलें बढ़ सकती हैं, क्योंकि पुलिस रिटायर्ड दरोगा कन्हैया लाल से भी पूछताछ करने के मूड में नजर आ रही है। बाराबंकी से अंकित यादव की रिपोर्ट।
इस खबर में बस इतना ही। UFT न्यूज़ 24 से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।